Hello friends, welcome back to my YouTube channel Queen of Wands tarot card reading. और आज मैं बात करना चाहूंगी सुशांत सिंह राजपूत के यूरोप टूर के बारे में। वो यूरोप गए थे और उनके जो सिक्योरिटी स्टाफ थे, जो उनके ओल्ड स्टाफ थे, उन सब ने यही बात कॉमनली बोली है कि जब सुशांत सिंह राजपूत वापस आए यूरोप टूर से, वो बिल्कुल बदल कर वापस आए, एकदम बदल गए थे वो। जब अट्ठाईस या उनतीस अक्टूबर में वो वापस आए थे दो हज़ार उन्नीस में यूरोप टूर से। तो यूरोप टूर में टूर जो हुआ था उसमें कौन कौन गया था साथ में? शोभिक गया था और रिया चक्रवर्ती गई थी। तो ऐसा क्या हुआ था यूरोप टूर पे कि उसके वहां से आने के बाद सुशांत सिंह राजपूत बिल्कुल बदल चुके थे, वो कई कई घंटे तक सोए रहते थे। तो क्या हुआ था इसके लिए अभी रिसेंटली रिया चक्रवर्ती जो है उन्होंने ई डी में ये बयान दिया है कि सुशांत सिंह राजपूत, वो और शोभिक, ये तीनों के तीनों जब यूरोप गए थे तो वहां पर ये लोग एक छह सौ साल पुराने होटल में रुके थे। एक हेरिटेज होटल था यूरोप में, फ्लोरेंस सिटी सिटी में, वहां पे ये लोग रुके थे। और जब ये वहां रुके तो रिया चक्रवर्ती ने बताया है कि वो अपने भाई के साथ, शोभिक के साथ एक रूम में थी और सुशांत सिंह अपने रूम में थे। तो वहां पे बहुत पुरानी सी फोटोज लगी हुई थी। तो उनमें से ना सुशांत सिंह राजपूत जिस रूम में अंदर गए तो वहां वो देखते हैं कि एक बड़ी सी फोटो लगी हुई है, बहुत पुरानी, छह सौ साल पुरानी फोटो। और उस फोटो में एक सैटर्न प्लेनेट, जो हमारे हिंदू धर्म में शनि देवता कहा जाता है, जिन्हें शनि देवता का प्लेनेट था, वो एक फोटो थी। और उसमें शनि जो थे उनके बच्चे दिखाई दिए जा रहे थे उस पेंटिंग में। क्योंकि पेंटिंग्स का तो कोई वो नहीं होता कि क्या इमेजिनेशन है पेंटर की, वो वैसी ही पेंटिंग बनाता है। तो ऐसा बताया जा रहा है कि उस पेंटिंग में सैटर्न और सैटर्न के बच्चे थे उसमें। तो रिया चक्रवर्ती ने ये इन्फॉर्मेशन ई डी को दी है कि वो पेंटिंग देखने के बाद सुशांत सिंह राजपूत जोर जोर से मंत्र पढ़ रहे थे। और जब वो सुशांत सिंह राजपूत के पास गए तो वो चिल्ला रहे थे, मंत्र पढ़ रहे थे और कह रहे थे कि यहाँ मैं देख सकता हूँ, ये जो प्लेनेट है, जो देवता है, इनको मैं देख पा रहा हूँ। सुशांत सिंह राजपूत ऐसा कह रहे थे। तो ये बात रिया ने बताई है। तो रिया की कितनी बात पे आपको यकीन करना है ये आप सबको मालूम है, ठीक है। तो ये स्टोरी जो बताई है ये रिया ने बताई है कि यूरोप टूर पे ऐसा हुआ था। और फिर वो और शोभिक जो भाई बहन है दोनों, तो वो दोनों सुशांत के पास ही सोए, उसका ध्यान रखा उन्होंने और उन्होंने उनको कोई दवाई नहीं खिलाई, कोई हेलुसिनेशन की दवाई नहीं खिलाई। तो ये बात वो बोले बोला है उन्होंने। तो अब इस बात का थोड़ा सा मुआयना करते हैं, थोड़ा जानते हैं tarot कार्ड के माध्यम से कि कितनी सच्चाई है रिया चक्रवर्ती के इस बयान में कि यूरोप टूर पे ऐसा हुआ था। क्या सच में ऐसा हुआ था कि कुछ और ही स्टोरी है यूरोप टूर की जो ये छुपाना चाहते हैं? क्योंकि वहां से आने के बाद सुशांत सिंह राजपूत दिन में बीस बीस घंटे सोया करते थे, ऐसा उनके जो लॉयल मैनेजमेंट टीम के जो लॉयल लोग थे, जो उनके यहाँ कुक थे, जो पहले से बहुत पुराने काम करते थे, जो चेंज तो बाद में कर दिया था रिया चक्रवर्ती ने। तो चलिए ये जानते हैं हम। और प्लीज सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, एक रेड कलर का बॉक्स है उस पर क्लिक करिए, उसके बाद ऑल पे ज़रूर क्लिक करना, बेल के साइड में होता है, तो उससे आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर पाएंगे और मेरी सारी वीडियोस जो मैं बनाती हूँ आप लोगों के लिए इतने प्यार से आप उन्हें देख पाएंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। और जो ये डेक मैं यूज़ करती हूँ, कईयों ने मुझसे पूछा है मैम बहुत प्यारे डेक हैं, बहुत सुंदर लगते हैं, बहुत अच्छे डेक हैं, तो जानना चाहते हैं कि ये डेक किसके हैं। तो ये डेक है लॉस्टर ऑफ नॉस्ट्राडामस, नॉस्ट्राडामस के डेक हैं ये, ठीक है। और मैं इन्हीं के डेक यूज करती हूँ और बहुत प्यारे डेक हैं। इनसे आप बात करें, इनको समझें, आपको बहुत अच्छा लगेगा, हर सवाल का जवाब मिलेगा आपको इसमें। चलिए तो जानते हैं हम कि क्या हुआ सुशांत सिंह राजपूत के साथ यूरोप में, और ये जो रिया मैडम की जो थ्योरी है ये कितनी सच है और कितनी झूठ, चलिए जानते हैं। Lord of Nostradamus, please give me answers, please tell me what all happened in the Europe tour with Sushant Singh Rajput. Please tell me what Rhea Chakraborty and Shobhit Chakraborty did to him. Give me the story. Give me the story. Please tell me what did both of them, brother and sister, उन दोनों ने क्या किया सुशांत सिंह राजपूत के साथ यूरोप टूर में? क्यों सुशांत जब वहां से आए तो बिल्कुल ही बदल गए थे? क्यों वो बीस बीस घंटे सोते थे? ऐसा क्या किया था इन दोनों ने? Please Lord of Nostradamus, please please give me the answers. Okay, please give me the answer, Lord of Nostradamus. Okay, this card is coming out. Okay, Lord of Nostradamus, please tell me what happened. Please tell me what happened. Please tell me what happened. What is the story of the painting? ये पेंटिंग की तस्वीर जो बीच में डाली है, ये क्या एंगल है पेंटिंग का? क्या बताया जा रहा है? क्या एंगल है ये पेंटिंग का? क्या एंगल है ये पेंटिंग का? लॉर्ड ऑफ नॉस्ट्राडामस, ये क्या बताया जा रहा है? सच्चाई क्या है? One card for the upper one, upper deck, and one card for the lower one, upper one, upper one, upper one, one card. That's it. Okay, lower one, lower one, lower one, one card. Okay. All right. So I have these cards here. Hmm. Libra card. Gemini. All occupied. Busy. Three. Sorrow, depression. Sorrow. Two card. Mothers. Okay.
तो यहाँ पे रिया की मदर क्या कर रही है भाई? रिया की मदर क्या कर रही थी वहां पे? यूरोप गई नहीं थी लेकिन नजर पूरी थी उनकी यूरोप टूर के ऊपर। पल पल की खबर थी रिया की मदर को, पल पल की खबर थी रिया की मदर को, क्या चल रहा है यूरोप टूर में, सारी इंफॉर्मेशन थी इनके पास। रिया वॉज टेलिंग, रिया सब कुछ बता रही थी अपनी मदर को, जो भी यूरोप में हो रहा था, क्या करना था, सब कुछ। ये जो इनकी मदर है ना, ये सब मालूम है इनको। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि रिया की जो मदर हैं वो मुझे यहाँ पर भी दिख रही हैं। इनका इनका रियलिटी पता चल चुकी थी सुशांत को, यूरोप टूर में सुशांत को इनकी रियलिटी पता चल चुकी थी। क्योंकि अगर आप ये कार्ड देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे ये दो जने दिख रहे हैं, ये रिया चक्रवर्ती और उसका भाई आप समझ सकते हैं, और यहाँ पे रिया चक्रवर्ती की मदर है। ये दूर से थी, मैंने आपसे कहा कि रिया चक्रवर्ती की मदर का भी कनेक्शन है, वो वहां मौजूद नहीं थी लेकिन बाय फोन वो बात कर रही थी, लगातार टच में थी वो इन दोनों के। ये मदर और मदर और डॉटर है यहाँ पे, ठीक है, ये मैंने पहले ही कहा आपको। अगर आप इस कार्ड में देखें तो इस कार्ड में आपको यहाँ पे दो जने दिख रहे हैं, ये रिया चक्रवर्ती और उसका भाई है, उसका भाई और रिया चक्रवर्ती। और यहाँ पे इस इनसे दूर मतलब लॉन्ग डिस्टेंस पे, यानी कि उनकी मदर यहाँ जहां भी थी वो यूरोप नहीं गई थी, इंडिया में ही होंगी, यहाँ से इनसे सारी बातें कर रही थी। और कौन इनको देख रहा था, कौन रख रहा था इन पे नजर, किसको पता चल गया इनके बारे में कि इनकी साजिश क्या है, प्लानिंग क्या है, कितना पैसा लूटना चाहते हैं इनसे। ये यहाँ प्लानिंग हो रही है, यहाँ मदर सिखा रही है, यहाँ से इन तीनों में कम्युनिकेशन हो रहा है, लेकिन इन पे नजर थी किसकी? सुशांत की। ये एक एक्सपीरियंस पर्सन है। सुशांत को इनके बारे में यहाँ पता चल चुका था। सुशांत के पास ये डायरी है। हो सकता है सुशांत ने यूरोप के बारे में सब कुछ इस डायरी में लिखा हो, जो डायरी के पेजेस मिस हुए हैं ये भी एक कारण हो सकता है कि डायरी को ढूंढ करके उसके पहले पेजेस फाड़े गए हैं, क्योंकि इसमें सुशांत सिंह राजपूत ने लिखा होगा सब कुछ कि यहाँ मैंने देखा कि शोभिक और रिया मिल करके मेरे खिलाफ प्लानिंग कर रहे हैं और उनकी मदर भी उसमें शामिल है, ये तीनों मिल करके मेरी प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं। ये ऐसे विचार सुशांत के दिमाग में थे, ऐसे विचार सुशांत के मन में थे, और वो इस डायरी पे उनको लिख रहा था और सोच रहा था कि ये लोग क्या कर रहे हैं, what are they doing with me, क्यों कर रहे हैं मेरे साथ ऐसा।
तो ये कनेक्शन है इनकी मदर का। मैंने पहले ही कहा इनकी मदर यहाँ दिखी है, कुछ तो बात होगी। और देख लीजिए इस कार्ड में क्लियर दिख रहा है कि ये शोभिक और रिया बात कर रहे हैं, यहाँ उनकी मदर यहाँ से उन्हें बता रही है क्या करना है तुम्हें। और यहाँ पे देखो सुशांत की नजर इन तीनों के ऊपर है और साथ ही साथ सुशांत सुशांत इस डायरी में सब कुछ लिख भी रहे हैं, सोच भी रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि ये तीनों इनके साथ। और शायद सुशांत ने, आप ये डायरी देखिए, शायद सुशांत ने यहाँ पे आकर के उस उन्हें पता चला था कि उनके साथ धोखाधड़ी हो रही है या हो चुकी है। वो देख लेना, अगर जब भी रिजल्ट आउट होगा, ई डी जब भी इंक्वायरी करेगी तो डेफिनेटली अक्टूबर से पहले पहले ही काफी सारे ट्रांजैक्शंस ऐसे होंगे जो सुशांत के अकाउंट से रिया ने किए होंगे और इन दोनों ने इनकी माँ के कहने पे या जैसे भी उन्होंने मिलके। और यही अक्टूबर में सुशांत को पता चल गया था कि इन लोगों ने धोखे से सुशांत की बहुत सारी प्रॉपर्टी ले ली है। इसीलिए सुशांत इस डायरी में शायद कुछ चेक कर रहे हैं कि क्या ट्रांजैक्शंस हुए हैं, क्या पैसा निकला है, क्या बैंक का घपला हुआ है या कौन सी प्रॉपर्टी अपने नाम इसने करा ली है। तो ये सब सुशांत यहाँ से इस बुक में देखकर स्टडी कर रहे थे कि उनका कितना उन्हें कितना उनके साथ धोखा हुआ है, फाइनेंशियल कितना उन्हें चीट किया गया है। और यहाँ पे ये तीनों के तीनों मिलके सुशांत को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे थे और सुशांत को पता चल गया कि ये लोग मुझे चीट कर रहे हैं, मेरे फाइनेंसेस मुझसे ले रहे हैं। और यहाँ पे वो देखो इनकी कंडीशन आप देख रहे हो, बियर्ड हो रखी है और थोड़े ऐसे लग रहे हैं जैसे कि मतलब अपना कोई ध्यान ही नहीं है, कोई होश ही नहीं है, ऐसी लुक लग रही है उनकी, क्योंकि उनको काफी फाइनेंशियल झटका लगा है यहाँ पे। डेफिनेटली उनको ये फाइनेंशियल झटका लगा है। अगर हम ई डी की रिपोर्ट जो आएगी वो आए तो आप देखना पिछले साल दो हज़ार उन्नीस के अक्टूबर से पहले पहले बहुत सारे ट्रांजैक्शंस हुए होंगे जो सुशांत को उनके अक्टूबर में ही पता चला है उनके बारे में, तो इसका मतलब उससे पहले हुए होंगे। तो वही यहाँ पे इन्फॉर्मेशन उन्हें पता चल गई थी, ठीक है। तो ये कार्ड हमें इतना समझ में आ गया। जब सुशांत ने ये सब देखा तो यहाँ पे उनको हार्ट ब्रेक हुआ, दुखी हुए, बहुत उदास हुए। वो वो जिसको प्यार समझ रहे थे कि वो प्यार करती है उनसे, वो एक्चुअल में हार्ट ब्रेक निकला। मतलब जिनको वो सोचता था कि ये शादी करेंगे, इससे एंगेजमेंट करेंगे, प्यार है, ये सब सोचते थे, वो बेसिक बेसिकली वो क्या था, सौरो, उसने उनको सौरो दे दिया। टू के बाद थ्री नंबर है यहाँ पे, इरिस्पेक्टिव ऑफ मून और star card, number two and number three. मतलब ये यहाँ पे सोच रहे थे कि प्यार है, लेकिन ये प्यार नहीं था, ये था लालच। ये दो कार्ड्स हैं, इनको यहाँ रख देते हैं, इनका भी पता चल गया। अब हम आगे और जाते हैं तो यहाँ पे हमें पता चलता है कि इस कार्ड को अगर हम देखें, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो पर्सन है ये काफी पावरफुल है और ये इसके पास ये लड़की यहाँ बैठी हुई है, ये रिया चक्रवर्ती हो सकती है। जब सुशांत को ये सब पता चला, ये खबर हो गई वहां पे जब वहां गए थे, और सुशांत को ये रियलाइज हुआ कि ये सुशांत को बेवकूफ बनाई थी। ये जो यहाँ पे दूसरा क्रीचर है ये रिया का भाई समझ लीजिए, उनके हम एनर्जी से बात करेंगे। ये ये जो यहाँ पे बर्ड दिख रही है ये रिया की मदर को आप समझ लीजिए, क्योंकि हम एनर्जी से बात करेंगे। बर्ड का मतलब है जो उड़ सके, जो उड़ के आई हो, और रिया की मदर उस वक्त बहुत दूर थी, उनके पास नहीं थी। तो something which is in the air, यानी कि एयर कम्युनिकेशन, तो इसको तो इग्नोर ही कर दो आप। अगर हम देखें तो यहाँ पे रिया है और यहाँ उसका भाई यहाँ पे बैठा हुआ है बगल में, और ये दोनों के दोनों मना रहे हैं सुशांत को, ये दोनों के दोनों मना मना रहे हैं सुशांत को। साथ में उनकी मदर भी एयर के कम्युनिकेशन से, मतलब फोन के थ्रू सुशांत को के गुस्से को शांत कर रहे हैं, उसे कह रहे हैं कि अरे तुम कैसे मैनेज करोगे, हम हैं तुम्हारे साथ, हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे। तो इस तरीके से उसे कन्विंस कर रहे हैं यहाँ पे। ऐसी इसमें एनर्जीज मैं फील कर रही हूँ। तो यहाँ पे कन्विंस करने की कोशिश कर रहे थे सुशांत को, लेकिन यहाँ पे सुशांत बहुत ही स्पिरिचुअल मोड में आ चुके थे और सुशांत समझ चुके थे कि ये उनके साथ गलत हुआ है। और यहाँ पे अगर हम देखें तो शायद सुशांत ने अपनी पावर यूज करके उनको मना किया होगा, उनको कोई डॉक्यूमेंट उन्होंने जो दिए होंगे साइन करने को या कुछ भी, या आगे से उन, उन उनसे कोई कॉन्ट्रैक्ट होगा वो कैंसिल किया होगा। तो सुशांत ने अपनी पावर यूज करी और उनको मना कर दिया जो भी वो उनके सामने कॉन्ट्रैक्ट रख रहे थे। अगर हम यहाँ पे देखें तो ये हमें ट्रेजर कार्ड है, तो सुशांत उनके लिए एक ट्रेजर की तरह थे। यहाँ पे एक डायरी है, इस डायरी में सुशांत के सीक्रेट्स थे। तो इन्होंने क्या किया, अब मैं आपको इस इस डायरी का एक, और यहीं से इन लोगों ने प्लान किया कि सुशांत को मारना है। यहीं से एक प्लानिंग इनकी बन गई थी कि अब सुशांत को हमें बेहोश करके रखना है, जिससे कि वो जो ये जो अपनी रियलाइजेशन हुई है, उन्हें हमारी असलियत पता चल गई है। यहाँ पे इन्होंने हमारे सारे चेक कर लिए हैं अकाउंट कि हमने कितना धोखा दिया है, इस बुक में सब कुछ सारा जो हिसाब किताब है उन्हें पता चल गया है। और ये तीनों के तीनों यहाँ दिख रहे हैं, दोनों भाई और उनकी मदर। तो जब सुशांत को ये, इनको ये पता चला कि अब सुशांत जो है, चाहे हम जितने इन्होंने पैर पकड़े सुशांत के, सुशांत नहीं माना होगा। और इन सुशांत का दिल यहाँ पे टूटा जरूर है क्योंकि ये हार्ट का कार्ड है और साथ में सौरव का कार्ड है। तो यहाँ सुशांत ने फिर इन, इन्होंने कितना मनाया, सुशांत यहाँ पे नहीं माना होगा यूरोप में। उसके बाद सुशांत ने अपने आप को सेल्फ रियलाइजेशन करा। और साथ ही साथ यहाँ अगर मैं देखूं तो एक पर्सन है जो एक पावरफुल पर्सन लग रहा है, काफी सुलझा हुआ इंसान लग रहा है, और इसके हाथ में एक फेदर है जैसे कुछ लिखना चाह रहा हो। तो हो सकता है सुशांत ने कुछ उनको मैसेज दिया हो कि भाई अब तुम दूर हो जाओ, now there is no need of you in my life. तो यहाँ पे आप देखें तो ये तीनों के तीनों एक्सपोज हो चुके थे यहाँ पे। और यहाँ उसके बाद अगर हम इस कार्ड पे ध्यान दें तो यहाँ रिया की मदर काफी स्ट्रांग लग रही है और रिया भी, जैसे कि इन्होंने सोचा कि अब इसका हम क्या करें। जब ये यहाँ पे देखिए आप, ये साइन कर रहा है ये पर्सन यहाँ पे, तो ये देख रही है कि ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है, ये ये हमें सेपरेट कर रहा है, हमारी बात नहीं मान रहा। तो यहाँ पे ये काफी स्ट्रांग लग रही है दोनों की दोनों, बहुत स्ट्रांग लग रही है यहाँ पे देखिए आप।
काफी स्ट्रांग यहाँ पे लग रही है ये। तो इन्होंने यहाँ जब ये देखा कि सुशांत को इनकी असलियत पता चल चुकी है, ये सुशांत है, इन्हें इनकी असलियत पता चल गई, तो इन्होंने सुशांत की तरफ देखा अब ये क्या करेगा। तो सुशांत ने यहाँ पे इनको शायद प्रॉपर्टी से अलग कर दिया या कुछ ऐसा वो बनाया कि मैं तुम तुम्हारे साथ नहीं हूँ, और मना कर दिया कि भाई नहीं। यहाँ पे सुशांत एकदम सुलझे हुए लग रहे हैं, कोई ऐसा नहीं लग रहा कि उन पे कोई नेगेटिव एनर्जी है, कुछ भी नहीं, बल्कि ये पावरफुल है। ये साइड में एक सांप देखो, पावरफुल है, इनके पास पावर है, इन पे चाबी है, खजाने की चाबी है इनके पास। ध्यान से देखिएगा, ये जो चाबी है ये खजाने की चाबी है, ये फेदर है, और ये लिख रहे हैं, अपना विजडम लिख रहे हैं, अपनी बात लिख रहे हैं, इनको मैसेज दे रहे हैं कि इस खजाने की चाबी से दूर रहो, मुझे नहीं चाहिए तुम लोग, क्योंकि तुम लोगों ने मेरे को बैकस्टैब किया है। बुक में उन्होंने सारे अकाउंट्स देख लिए। ये हुआ था यूरोप टूर में, जो ये कहा जा रहा है कि वहां पे कोई पेंटिंग देखी थी, ऐसा कुछ भी मुझे सैटर्न से रिलेटेड कुछ भी नहीं आया है, ठीक है। अब मैं इस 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 कार्ड को आपको थोड़ा समझाना चाहूंगी क्योंकि ये बहुत सिग्निफिकेंट कार्ड है। इस कार्ड का मतलब ये है कि जो माँ बेटी थी, माँ बेटी और जो साथ में जो इनका भाई था, ये कार्ड भी हम मानेंगे, ये कार्ड भी मानेंगे, तीनों कार्ड्स, ठीक है। तो ये तीनों जो थे, ये तीनों जो थे, इनकी नजर जो थी इस पे थी, खजाने पे, जो सुशांत सिंह राजपूत का खजाना था। इसकी डायरी किसके पास है? सुशांत के पास है। यहाँ पे देखो, ये रही, और ये रही वो डायरी जिसमें सारा हिसाब किताब लिखा था, देख रहे हैं, ये है वो डायरी। और ये किसकी थी? सुशांत की थी। तो जब इन लोगों ने देखा कि अब सुशांत ने तो पढ़ ली सारी डायरी, सुशांत को सब कुछ पता चल गया, तो अब क्या किया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे ये मदर डॉटर हैं, यहाँ पे ये सुशांत को इन, इनके बारे में पता चल गया। सुशांत ने अब कोई डिसीजन लेने की बात कही, कोई डिसीजन लेने की बात कही, मदर डॉटर देख रहे हैं उनकी तरफ। यहाँ पे सुशांत ने इनकी चोरी पकड़ ली यूरोप में जब ये गए। सुशांत को यहाँ पे रियलाइज हुआ, ये हर्मिट कार्ड है, उन्हें रियलाइज हुआ कि उनको बेवकूफ बनाया है इन लोगों ने। सुशांत गुस्सा हुए, उन्होंने कहा कि अब नहीं चलेगा। यहाँ पे इन्होंने हाथ पैर भी पकड़े, देख लीजिए नीचे बैठे हैं पैर के पास, और ये चिड़िया सी ऊपर से बोल रही है। मतलब कुल मिला के ये तीनों के तीनों की एनर्जी है यहाँ पे, जो सुशांत को मना रहे हैं कि भाई हम ही मैनेज करते हैं तुम्हारा सब कुछ और हमें करने दो। लेकिन सुशांत का दिल टूटा यहाँ पे, क्योंकि उन्हें रियलाइज हुआ कि जिससे वो सगाई करने वाली है वो एक्चुअल में अपनी मदर और ब्रदर के साथ मिलके उनको चीट कर रही है। तो यहाँ पे सुशांत का हार्ट बिल्कुल टूट गया इस बात को देख करके। अब ये आते हैं हम ट्रेजर कार्ड पे। ये अभी तक सारे कार्ड्स मैंने आपको बता दिए कि क्या हुआ है, सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स। अब हम इस कार्ड पे अगर आए तो जो डायरी इस पर्सन के पास यहाँ पर है, ये डायरी यहाँ पे भी है और ये ट्रेजर कार्ड है, यानी कि ये जो डायरी थी, इस डायरी में सारी इंफॉर्मेशन थी कि कितना इनको साथ गलत किया है। तो अब ये एक्सपोज ना हो जाए, पता ना चल जाए लोगों को, या सुशांत का जो खजाना था वो इनको नहीं मिलेगा, जो उनका पैसा नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जो चाबियां हैं, यहाँ आप चाबियां देख रहे हैं, ये जो शेप है ये चाबियों का शेप है, ध्यान से देखिएगा, ये कीज है, ये कीज है, अगर ये चाबियां हैं और ये बुक जो है ये खजाने की बुक है, तो अब इस तक पहुंचने का लिए इनको मुश्किल हो गया। यहाँ पे देखिए ये खजाने की चाबियां यहाँ पर हैं और ये इनके हाथ में एक ये है पेन जैसा है जिससे लिखते हैं। तो इन्होंने कह दिया कि यहाँ तक अब नहीं आना आप लोगों को, सबको मना कर दिया। तो क्या किया इन्होंने, ये यहाँ पे एक बॉटल देख रहे हैं पॉइजन की, ये आप इस पुराने जमाने में इस तरीके की बॉटल यूज होती थी मेडिसिन वगैरह देने के लिए। तो इन्होंने फिर यहीं से ये चीज शुरू कर दी। ये जो ये मेडिसिन देना शुरू किया है ये यहीं से शुरू कर दिया इन्होंने सुशांत को मेडिसिन देना। क्यों? ताकि उसका ये जो खजाना है ये इनका हो जाए, ये पैसा इनका हो जाए। इसलिए ये बॉटल में जो आप देख रहे हो एक बॉटल रखी हुई है, इस बॉटल में इन्होंने पॉइजन या जो भी जहर था या हेलुसिनेशन का जो भी था वो देना, दवाई देना शुरू कर दिया सुशांत सिंह राजपूत को धीरे धीरे, और शुरू कर दिया सुशांत को जहर देना और या जो भी कहो आप कुछ ऐसा सिडेटिव देना जिससे वो बीस बीस घंटे सोए रहते थे। यही कारण था कि जब वो वापस आए तो भी वो बीस बीस घंटे सोए रहते थे, क्योंकि उन्हें नशे की दवा दी जाती थी। किस लिए? ट्रेजर पाने के लिए। इन लोगों ने ये सब क्यों किया? सिर्फ ट्रेजर के लिए, क्योंकि ये डायरी जो थी सुशांत की डायरी थी, सुशांत की डायरी में बहुत सारे सीक्रेट्स थे। ये इस डायरी के पीछे भी पड़ गए और इन्होंने उस डायरी के कई पेजेस फाड़ भी दिए। ये भी हो सकता है कि सुशांत ने इनकी सारी बातें इस डायरी में लिख दी हो और इन्हें पता हो कि सुशांत अपनी डायरी में लिखते हैं और सब कुछ लिख दिया है, और ये जानने के लिए कि सुशांत ने क्या लिखा है उस डायरी में, इन्होंने सुशांत को बेहोश करके वो डायरी ढूंढना शुरू किया कि इसने कुछ लिख दिया है डायरी में और हम फंस सकते हैं। और फिर बाद में वो नशे की दवाई पिलाई और diary is open, the secret is open. फिर इन्होंने ये ओपन करके इसके पेजेस फाड़ के जो इनके खिलाफ सबूत था वो निकाल दिया। लेकिन इनको ये लगा कि अब तो हमें खजाना नहीं मिलेगा क्योंकि इसने इसका इसे पता चल गई है हमारी रियलिटी, तो अब क्या करना है। तो इन्होंने यहीं से शुरू कर दिया सुशांत को नशे की दवाई देना। और फिर इंडिया आकर के ये सब ड्रामा की, उनको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम थी, ये सब शुरू करा। ये सब एक ड्रामा है, ये सिर्फ इसलिए है क्योंकि चोरी पकड़ी गई, शोभिक, रिया, उनकी मदर, और यहाँ सुशांत बैठे हैं डायरी पढ़ रहे हैं, और ये दवाई दे दी देनी शुरू कर दी गई खजाना पाने के लिए। सुशांत की डायरी में सीक्रेट था, यानी कि सुशांत को इनकी असलियत पता चल गई थी, वो रिवील ना हो जाए इसलिए नशा में उन्हें नशे में रखना शुरू कर दिया गया। और जब से वो यूरोप से आए थे उसके बाद से इसीलिए वो इतना लेट सोते रहते थे और उनका पूरा स्टाफ धीरे धीरे चेंज कर दिया इन लोगों ने, सिर्फ इस खजाने के लिए, पैसे के लिए, और इनका राज ना खुल जाए इसलिए। तो यूरोप में ऐसा कुछ नहीं हुआ है जो ये सब बोला जा रहा है कि सैटर्न का फोटो देख ली, उसमें से बच्चे बच्चे देख लिए और सुशांत को ऐसा हो गया। सुशांत पूजा पाठ करते थे, शनिदेव को मानते थे, ऐसा कुछ नहीं है कि वो उनकी फोटो देख के डर जाएंगे। ये सब है बेवकूफों वाली बातें हैं और प्लीज आप इन सब फेक न्यूज पे यकीन ना करें। ये सिर्फ इसलिए किया जा रहा है ताकि सुशांत को मेंटली वीक प्रूफ किया जा सके।
तो चलिए, आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ आप लाइक करके बताइए मुझे। अगर पसंद आए तो खूब सारे लाइक करिए और आप शेयर करिए मेरी वीडियोस को और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। और क्योंकि जितना आप सब्सक्राइब करेंगे उतना ही अच्छा लगेगा मुझे कि भाई एक हमारा फैमिली जो है ये खूब डेवलप हो रही है, हम लोग खूब फैल रहे हैं। ये बहुत पॉजिटिव एनर्जी है, बहुत अच्छा लगता है मुझे जब मैं देखती हूँ कि इतने व्यूज हो गए हैं, इतने लोगों ने लाइक किया है। मैं हर चीज़ देखती हूँ, आप ये मत सोचना कि मैंने कमेंट सेक्शन ऑफ किया है तो मैं देखती नहीं हूँ कि किसने लाइक करा। मैं देखती हूँ और मुझे खुशी होती है क्योंकि मुझे बहुत सारे लाइक्स मिलते हैं और डिसलाइक तो मुझे बहुत कम मिलते हैं, मतलब मुश्किल से दो या तीन या पांच लोग डिसलाइक करते हैं। मैक्सिमम मेरे को पचानवे परसेंट से ऊपर लाइक्स मिलते हैं, तो मुझे पता पता चलता रहता है कि आप लोग मुझे पसंद कर रहे हो। So thank you so much for liking me and giving your valuable time, your your efforts to me. And uh, चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। और uh, बस और क्या, और कुछ नहीं, अगली वीडियो में बात करती हूँ आपसे, ठीक है। चलो, टेक केयर, बाय now.